बिस्मिल्लायरमान रहीम, अस्सलामु अलेकूम, विवर्स आज आपके लिए एक बहुती मज़िदार रेसिपी लेकर आएंकूम, यह है आलमंड चिकन करी, यह बहुत ही यूनीक डिश है और बहुत ही क्विक बनने वाली रेसिपी है, तो इसके लिए जो इंग्रीडियेंट समको चाहिए है, चलिया आएए उन्हें पहले नोट डाउन कर लेते हैं, आलमंड चिकन करी बनाने के लिए चिकन ली है, मैंने आदा किलो, उसके लावा इसमें जाएगा दही, एक कप, उसके लावा इसके अंदर 25 बदाम, और एक खाने का चमचा, मैलन सीड्स लेके, मैंन मैंने दूद के अंदर भिगो दिये, और फिर एक घंटे के बाद उन्हें जो है, ग्राइंडर के अंदर ग्राइंड करके एक पेस बना लिया, ये भी एक कप के करीब है, उसके लावा दो मीडियम साइज की प्यास को मैंने चॉपर मशीन में बिल्कुल फाइन चॉप कर ल आधा खाने का चमचा, नमक जाएगा एक चाय का चमचा या आपके टेस्ट के हिसाब से, इसके लावा इसमें लीमू का रस जाएगा, दो टेबल स्पून, कुटी हुई काले मेड जाएगी, ये पिसा हुआ पाउडर नहीं है, कुटी हुई काले मेड जाए, आधा खाने का ऐधा चाये का चमचे, यानिके 1.5 T Zombie घ्वड लाहियों, आधा चायी का चमचा, 2-3 Tb फ Iran से त्व तक रख करता है इस्तनाम करें धुली देख स्थे इन्दर अधा ज़ए आधे जयाए प्रमित साथ साथ ही चला जाएगा इसमें लहसन का पेस्ट, उसके बाद इसमें जा रहा है लीमु करस, काली मिर्ज ट्रस्ट, जीरा पाउडर, हल्दी, नमक, सफेद मिर्ज का पाउडर, दही, और ये बादम का पेस्ट जो हमने बना के रखा दा, इसे अच्छे तरीके से पहले मिक्स कर लेते हैं, मैंने हाथ अच्छे तरीके से धो लिये हैं, आप भी हाथ धो के और फिर इसे मैरिनेट करने के लिए मिक्स कीजिएगा, इसे मैंने क्लिंफिल्म से रैप कर दिया है, और अब इसे मैं दो घंटे के लिए फ्रिज में रख रही हूं, चिकिन को मैरिनेट होते हैं, दो तीन घंटे हो गए हैं, अब मैंने एक कप वाईल जो है, वो कड़ाई में ले लिया है, उसके अंदर सबसे पहले मैं प्याद प्याद को हमने सिर्फ सौटे करना है, सौट करना है, इसका कलर चेंड नहीं करना है, तो इसे पहले सौट कर लेते हैं, प्याद बहुत अच्छे तरीके से सौट हो गई है, अब इसके अंदर चले जाएगी ये मैरिनेट की हुई चिकन, अब मैंने स्टोब जो है, उसकी फ्लेम फुल कर दी है, इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ, ग्रेवी ही अंदर जो शाना शुरू हो गया है, तो ऐसे मैं मैं इसकी फ्लेम जो हो मीडियम पर कर देती हूँ, और उसके बाद इसे कवर करके, हमने तब तक पकाना है, जब तक इसका तमाम पानी ड्राय नहीं हो जाता और चिकन हमारी टेंडर नहीं हो जाती, चिकन हमारी अलमोस्ट कूप हो चुकी है, इसका ओयल जो है वो उपर आ गया है, ग्रेवी भी थिक हो गयी है, अब इस वक्त इसके अंदर मैं एड़ कर रहें हूँ, ग्रीन चिली और साथ में इसके अंदर जाएगा हरा धनिया, इसको एक मिंट मिक्स करते हैं, और फिर सिरफ इसको एक से दो मिंट के लिए, मैं धीमी आज के उपर दम पर रखूँगी ताके इन दोनों की खुश्बू और जाएगा जो है वो इस ग्रेवी के अंदर अच्छे तरीके से शामिल हो जाए, और फिर उसके बाद हम इसे डिश आउट कर लेंगे, मज़दार आलमंड चिकन करी बिल्कुल रिडी है, बहुत ही टेस्टी डिश है, पार्टी इसके लिए बैस्ट है, आप बनाईए, आपको जपीनन पसंद आएगी, अगर आपको मेरी वीडियोज अच्छी लगती हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके लावा मेरा एक फेस्बुक पेज भी है, उसे लाइक कीजिए, जहां आपको काफी वराइटी में रिटन रेसिपीज मिल जाएंगी, उसके लावा मेरा एक डेली मोशन भी है, वहां मुझे फॉलो कीजिए, और मुझे अपनी दौाओं में याद रखिए, अलावाफेस